नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं श्री हनुमत चरित्र प्रथम प्रवचन। भगवान श्री रामभद्र की महती अनुकंपा से पुनः यह सुअवसर प्राप्त हुआ है कि हम लोग एकत्र होकर भगवान श्री राम और उनके कुछ भक्तों की चर्चा कर सकें। अभी आपके सामने माननीय कर्ण सिंह जी ने बड़े सुंदर विचार प्रस्तुत किए। यह तीसरा सुयोग है जब उनसे मिलना हो रहा है। मैं अस्वस्थ था और चिकित्सक यह सलाह दे रहे थे कि दो तीन दिन और रुक जाऊँ, पर जब मैंने सुना कि माननीय कर्ण सिंह जी इस व्याख्यान माला का उद्घाटन करने हेतु आ रहे हैं तो चिकित्सकों की कई बात अनसुनी कर यहाँ आ गया। वे एक राजनेता हैं, सही पर उनकी जो आध्यात्मिकता है उसकी मैं सराहना करता हूँ, उससे मैं प्रभावित हूँ। उन्होंने अपने व्याख्यान में प्राचीनता और नवीनता के संबंध में आज जो विचार समाज में चल रहा है उसकी ओर संकेत किया। जब रामचरितमानस पर मैं विचार करता हूँ तो मुझे इस प्रश्न का उसमें अनोखा उत्तर प्राप्त होता है। श्री राम का चरित्र अत्यंत पुरातन है। पौराणिक मान्यता के अनुसार उनका प्राकट्य त्रेता युग में हुआ। उन्हें केंद्र बनाकर अनगिनत महाकाव्य लिखे गए। पुराणों में उनका वर्णन किया गया। नाटक और चंपू में उनकी चर्चा की गई। रामचरितमानस भी एक प्रकार से पुराना ही माना जाएगा, क्योंकि कम से कम 400 वर्ष पूर्व उसकी रचना की गई थी। यह तो मनुष्य की स्वाभाविक प्रवृत्ति है कि नवीन के प्रति उसका आकर्षण अधिक होता है और प्राचीन में उसे नीरसता का बोध होता है। कभी-कभी ऐसा भी लगता है कि जो हमारी आधुनिक समस्याएं हैं उनका समाधान किसी चरित्र या ग्रंथ से कैसे प्राप्त हो सकता है। पर गोस्वामी जी ने एक बड़ी मीठी सी युक्ति का प्रयोग किया है, उसे मैं आपके सामने दोहरा दूं। वे अपने रामचरितमानस की तुलना गंगा जी से करते हैं। मानस में एक पंक्ति आती है, पूछे हूँ रघुपति कथा प्रसंगा, सकल लोक जग पावनी गंगा। यदि कोई व्यक्ति गंगा की विलक्षणता की ओर ध्यान दे तो उससे प्राचीनता और नवीनता का सही समाधान मिल सकता है। गंगा प्राचीन है अथवा नवीन? एक सरोवर को ले लें। सरोवर का जल कुछ समय बाद पुराना पड़ जाता है, उसमें सड़न आ जाती है, उसे पीने या उसमें स्नान करने का मन नहीं करता। पर यदि आप गंगा की ओर दृष्टि डालें तो उसकी विलक्षणता का बोध होता है। गंगा को देखते ही एक अनादिकालीन परंपरा का स्मरण हो आता है। पुराणों में उसकी गाथाओं का वर्णन किया गया है, उससे बढ़कर पुराना और क्या होगा। पर क्या गंगा मात्र पुरानी ही है? उसकी विशेषता तो यह है कि वह चिर पुरातन होते हुए भी प्रतिक्षण नवीन होती जाती है।
गंगा की जो धारा प्रवाहित हो रही है उसमें स्नान करते हुए हमें ऐसा लगता है कि हम उसी धारा में स्नान कर रहे हैं जिसमें हमारे पुरखों ने स्नान किया है, और इस प्रकार हमारा संबंध पुरातन पीढ़ी से जुड़ जाता है। तथापि यह सत्य है कि गंगा का जल प्रतिक्षण बदल रहा है। गोस्वामी जी ने अपनी राम कथा की मान्यता गंगा की उपमा लेकर आधारित की है। उन्होंने अपने इस काव्य के मूल स्रोत के रूप में गंगा का स्मरण किया है और इसीलिए रामचरितमानस में प्राचीनता और न्यूनता का विलक्षण समन्वय प्राप्त होता है। गोस्वामी जी ने कविता की परिभाषा करते हुए दो और बातों के साथ जोड़ दिया। वे कहते हैं, कीरति भनिति भूति भली सोई, सुरसरि सम सब कह हित होई। वही कीर्ति, कविता और ऐश्वर्य श्रेष्ठ है जो गंगा के समान सबका हित करे। इस तरह उन्होंने काव्य के साथ कीर्ति और ऐश्वर्य को जोड़कर एक समन्वय सूत्र यहाँ भी प्रस्तुत किया है। कीर्ति और काव्य के साथ संपत्ति की भी चर्चा करने का उनका अभिप्राय यह था कि सामाजिक जीवन में जिन भौतिक वस्तुओं की आवश्यकता होती है उनको उन्होंने भुलाया नहीं। गोस्वामी जी तीन ऐषणाओं की बात लिखते हैं। सुत वित्त लोक ईशना तीनी, एक पुत्र की, दूसरी वित्त की और तीसरी यश की। मनुष्य को अपने आर्थिक दारिद्र्य के निवारण के लिए, अपने भौतिक जीवन की समस्याओं का समाधान प्राप्त करने के लिए वित्त की आवश्यकता हुआ करती है, पर केवल वित्त के द्वारा उसकी सभी समस्याओं का समाधान नहीं होता। जब व्यक्ति केवल आत्मकेंद्रित नहीं रहना चाहता, तब उसके अंतःकरण में यश की इच्छा जागृत होती है। ऐसी दशा में स्वभावतः उसे लोक कल्याण के कर्म करने पड़ते हैं। इस तरह यह जो कीर्ति की इच्छा है वह मनुष्य को त्याग सिखाती है। गोस्वामी जी ने इस वित्त और यश के साथ काव्य को जोड़ दिया। इस प्रकार रामचरितमानस में एक विलक्षण सैद्धांतिक पक्ष का प्रतिपादन किया गया है। उसका जो मूल आधार है वही गोस्वामी जी के काव्य का आदर्श है और वह उसी कथा में निहित है। रामचरितमानस को मैं रामकथा कहता तो हूँ, पर रामकथा का वर्णन उसमें बाद में किया गया है। रामकथा से पहले हम वहाँ भगवान शंकर की कथा पढ़ते हैं। पहले भगवान शंकर और पार्वती के विवाह की गाथा विस्तार से गाई जाती है। तत्पश्चात श्री राम और सीता जी की गाथा का वर्णन किया जाता है। यहाँ एक विलक्षण बात आपको मिलेगी। भरद्वाज याज्ञवल्क्य से रामकथा के विषय में प्रश्न करते हैं और याज्ञवल्क्य उत्तर में उन्हें शंकर जी की कथा सुनाते हैं। साधारण दृष्टि से यह बड़ी अटपटी बात मालूम पड़ती है। प्रश्न पूछा जाए एक और उत्तर दिया जाए दूसरा, पर इसका एक रहस्य है। शंकर जी की कथा सुनने के बाद भारद्वाज से याज्ञवल्क्य कहते हैं कि मैं तुम्हें शंकर की कथा सुनाकर यह देखना चाहता था कि तुम राम कथा के अधिकारी हो या नहीं।
प्रथम ही मैं कही शिव चरित बूझा मर्म तुम्हार, सुचि सेवक तुम राम के रहित समस्त विकार। तो जो शिव की कथा नहीं सुन सकता, उसे नहीं समझ सकता, वह राम कथा का अधिकारी नहीं है। साधारणतः लोग इस बात को केवल भौतिक संदर्भ में लेते हैं, पर यदि आप उसके अंतरंग में स्थित सत्य का विचार करें तो देखेंगे कि रामचरितमानस में जिस दर्शन का प्रतिपादन किया गया है, उसका जो मूल सूत्र है वह भगवान शंकर और पार्वती के चरित्र में प्राप्त होता है। यह युगल चरित्र दो जगतों का संकेत देता है, एक अंतः और दूसरा बाह्य। बाह्य जगत का अनुभव हम सब कर ही रहे हैं, इसके पीछे एक और जगत है जिसे अंतर जगत कहा जाता है। पर व्यक्ति बहुधा इसकी उपेक्षा करता है, किंतु उपेक्षा करने से व्यक्ति पूरी तरह शांति प्राप्त नहीं कर सकता। हमें शिक्षा दी जाती है कि अंतर जगत की उपलब्धि के लिए बाह्य जगत का त्याग करना होगा। पर जो भौतिकवादी हैं वे कहते हैं कि आध्यात्मिकता व्यक्ति को पलायनवादी बनाती है। वास्तव में उसे अंतर्मुखता की और या एक कल्पित जगत में जाने की कोई आवश्यकता नहीं। हमारे समाज में बाहर इतनी समस्याएँ हैं कि उनका समाधान बाहर ही ढूंढा जाना चाहिए। अब यह जो भगवान शंकर और पार्वती जी का चरित्र है, उसके द्वारा गोस्वामी जी एक अद्भुत सूत्र प्रस्तुत करते हैं। हमने कहा कि वे काव्य के साथ कीर्ति और धर्म को भी जोड़ देते हैं। वे सिर्फ इतना ही कह सकते थे कि कविता वह श्रेष्ठ है जो गंगा के समान सबके लिए है, पर जब उन्होंने कविता के साथ कीर्ति और धर्म को भी जोड़ दिया तो उसका अभिप्राय यह है कि वे बाह्य और अंतर जगत के समन्वय की ओर संकेत करना चाहते थे। भगवान शंकर और पार्वती की कथा में एक और मूल सूत्र प्राप्त होता है। भगवान शंकर सती का परित्याग कर देते हैं और समाधि में डूब जाते हैं। यह अद्भुत है कि शिव का विवाह दो बार होता है, एक बार सती से और दूसरी बार जब यही सती पार्वती के रूप में जन्म लेती हैं तब उनसे। भगवान शंकर द्वारा सती जी के त्याग में जिस धर्म और त्याग का सूक्ष्म संकेत है, उसका प्रारंभ गोस्वामी जी अपनी विशिष्ट पद्धति से करते हैं। वे कहते हैं, एक बार त्रेता युग में भगवान शंकर रामकथा सुनने के लिए कैसाल कैलाश पर्वत से उतरकर दंडकारण्य की ओर गए। कैलाश पर्वत हिमालय की ऊंचाई की पराकाष्ठा है और दंडकारण्य नीचे स्थित है। संकेत यह है कि शिवजी कैलाश पर्वत की ऊंचाइयों का परित्याग कर दंडकारण्य में जाना स्वीकार करते हैं। यह अवतरण की प्रक्रिया है। इसका अभिप्राय यह है कि सारे के सारे व्यक्ति ऊपर नहीं उठ सकते। कहा जाता है कि व्यक्ति को ऊपर उठना चाहिए, पर क्या ऊपर उठना सबके लिए संभव हो पाएगा?
इसीलिए रामचरितमानस में जिस भावनामयी उपासना का संकेत प्राप्त होता है, वह कहती है कि यदि हम ऊपर न उठ सकते हों तो जिस शक्ति को हम पाना चाहते हैं या जिस ईश्वर से हम एकत्व लाभ करना चाहते हैं, वह तो नीचे की ओर उतर सकता है। यही अवतारवाद की भावना है, जो कहते हैं कि ईश्वर लोक कल्याण के लिए ऊपर से नीचे उतर आता है। श्री राम का अवतार भी इसी प्रक्रिया का संकेत है। इसी प्रकार भगवान शंकर का कैलाश पर्वत से उतरकर कथा श्रवण के लिए दंडकारण्य की ओर आना इसी अवतार प्रक्रिया को इंगित करता है। भगवान शिव स्वयं रामकथा के आचार्य हैं, अत्यंत ऊंचाई पर रहते हैं, पर उनको नीचे उतरने की वैसे कोई आवश्यकता नहीं, पर तो भी उन्हें ऐसा लगता है कि जब श्री राम दंडकारण्य में निवास कर रहे हैं तो रामकथा को सुनने के लिए मुझे भी वहां जाना चाहिए। तो शंकर जी दंडकारण्य में आते हैं, पर वे श्री राम से मिलने के लिए नहीं जाते। क्यों? उनके मन में विचार आया कि श्री राम एक नाटक कर रहे हैं, एक लीला कर रहे हैं, और जब हम अपने किसी मित्र का अभिनय देखना चाहते हैं तब हमारा कर्तव्य होता है कि हम दर्शकों के बीच बैठ केवल नाटक देखें, मंच पर उससे मिलने के लिए न पहुंच जाएं। जाकर ऐसा कहकर गले न मिलें कि वह आपसे बहुत दिनों बाद भेंट हुई। यदि हम मंच पर जाकर मित्र से मिलने का प्रयास करेंगे तब तो उस बेचारे का सारा का सारा अभिनय रस ही समाप्त हो जाएगा। इसीलिए शंकर जी को लगता है, गुप्त रूप अवतरे हो प्रभु गए जान सब कोई। श्री राम ने अभिनय के लिए गुप्त अवतार लिया है, अगर मैं जाऊंगा तो उनका नाटक बिगड़ जाएगा। इसीलिए वे भगवान राम के पास नहीं जाते, पर राम कथा सुनते हैं। यह अनोखा संकेत है कि राम की अपेक्षा राम कथा श्रेष्ठ है। रामचरितमानस में यह एक विचित्र संकेत है कि राम के चरित्र को देखकर बहुधा लोगों को भ्रम हो जाता है और राम कथा के द्वारा उस भ्रम का निवारण होता है। तो शिवजी कथा श्रवण के लिए जाते हैं, साथ में सती जी भी हैं। सती दक्ष प्रजापति की पुत्री हैं। दक्ष का अर्थ आप जानते ही हैं, वह है चतुर। जो दक्ष चतुर है तो दक्ष चतुर है, ब्रह्मा के पुत्र हैं और ब्रह्मा बुद्धि के देवता हैं। अहंकार शिव बुद्धि अज मन ससी चित्त महान। उन दक्ष की अनेक कन्याएं थी और उनमें से एक थी सती। दक्ष सोचने लगे कि सती का विवाह किससे करें। इस जिज्ञासा से प्रेरित होकर वे अपने पिता ब्रह्मा के पास गए। ब्रह्मा ने कहा कि तुम अपनी पुत्री शंकर को अर्पित कर दो। यह बड़ा सार्थक संकेत है। गोस्वामी जी कहते हैं कि जब बुद्धि के देवता ब्रह्मा ने अपने चतुर्पुत्र दक्ष को आदेश दिया कि तुम अपनी पुत्री का अर्पण शिव को कर दो, तो वे जीवन का एक महान सत्य प्रस्तावित करना चाहते थे। रामचरितमानस में शंकर का स्वरूप क्या है यह आपने पढ़ा ही होगा। भवानी शंकरौ वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणौ। भगवान शंकर मूर्तिमान विश्वास हैं। तो बुद्धि के देवता चाहते थे कि चतुर्दक्ष अपनी कन्या जिज्ञासा का विवाह विश्वास से कर दे।
जब जिज्ञासा और विश्वास का मिलन होता है तो एक नए सत्य का प्रतिपादन होता है। वस्तुतः विश्वास और जिज्ञासा मिलन ही अभीष्ट है। कहा गया कि सती बुद्धिमान दक्ष की कन्या है। संकेत यह है कि जो व्यक्ति बुद्धिमान होता है उसमें जिज्ञासा का जन्म होता है, जानने की इच्छा का उदय होता है, उसमें जिज्ञासा का जन्म होता है। वैसे जानने की इच्छा है बहुत अच्छी, पर प्रश्न यह है कि जिज्ञासा को किसके पास जाना चाहिए? जिज्ञासा का वास्तविक स्वामी कौन है? ब्रह्मा जी की धारणा है कि शंकर से बढ़कर जिज्ञासा का कोई अधिकारी नहीं। यह ठीक ही तो है। जिज्ञासा का समाधान विश्वास के द्वारा ही हो सकता है, किसी बुद्धिमान के द्वारा नहीं। विश्वास का अभिप्राय क्या है? जो बुद्धि की सीमा को पार कर सत्य में स्थित हो चुका हो, जो सत्य को पूरी तरह समझ चुका हो और जीवन में उतार चुका हो, वह है विश्वास। तो ब्रह्मा जी की धारणा थी कि जिज्ञासा और विश्वास का विवाह बड़ा कल्याणकारी होगा, इसीलिए उन्होंने दक्ष प्रजापति को वैसी प्रेरणा की। पर जब दक्ष ने शंकर को देखा तो उन्हें कोई बहुत प्रसन्नता नहीं हुई। ऐसा नहीं लगा कि यह व्यक्ति कन्या पाने का अधिकारी हो सकता है। तथापि उन्होंने पिता की आज्ञा समझकर शंकर को सती अर्पित कर दी। अब इन सती की जो समस्या है वह हम में से बहुतों की समस्या है। आज के युग में हम एक द्वंद्व से संत्रस्त हैं और इसे सती का द्वंद्व कहा जा सकता है। सती का द्वंद्व यह है कि वे पुत्री तो दक्ष की हैं और पत्नी शंकर की, चतुर की कन्या और विश्वास की पत्नी। तो प्रश्न उठता है कि विश्वास को महत्व दें या चतुराई को? जीवन में किसे स्वीकार करें? आध्यात्मिकता का मूल आधार है विश्वास और भौतिक ज्ञान मुख्यतः बुद्धिमत्ता पर आधारित है। इन दोनों में अधिक महत्व किसे दिया जाए? सती जी की समस्या यह थी कि ये विरोधी वृत्तियां उनमें अलग-अलग समय जागृत हुआ करती थी। कभी तो पिता के संस्कार चैतन्य हो जाते थे जो उनमें बहुत गहराई से छिपे हुए थे, तो कभी भगवान शंकर के साहचर्य से प्राप्त प्रभाव उनके अंतःकरण को अपने बस में कर लेता था। इस प्रकार उनका अंतःकरण विश्वास और बुद्धिमत्ता के एक अंतर्द्वंद्व में पड़ा रहता था। तो जब भगवान शंकर ने सती जी से कहा कि मैं कथा सुनने दंडकारण्य जा रहा हूँ, तब सती जी बोली कि इस पवित्र कार्य में तो मैं भी भाग लूँगी। यहाँ पर शिव की पत्नी का संस्कार अर्थात विश्वास का संस्कार जागृत होता है। इसका अर्थ यह है कि हम दूसरे की बात सुनने के लिए तभी प्रस्तुत होते हैं जब हम जीवन में विश्वास को स्वीकार करते हैं। दूसरी ओर बुद्धि का स्वभाव है दूसरे का खंडन करना। बुद्धि अद्वैतवादी है, वह किसी दूसरे को सह नहीं सकती। उसका मुख्य शस्त्र है कैंची, और कैंची का स्वभाव ही काटना हुआ करता है। तो जब हम दूसरे की बात सुनने को प्रस्तुत होते हैं तब उसका अर्थ यह होता है कि हम कहीं ना कहीं स्वीकार करते हैं कि हमारा ज्ञान असीम नहीं है। दूसरों से भी कुछ सीखा जा सकता है, सुना जा सकता है, समझा जा सकता है, और यही विश्वास का उद्गम है।
इसलिए जब सती भगवान शंकर के साथ चलने की इच्छा व्यक्त करती है, तब तुलसीदास जी अपनी साहित्यिक कृति में उनका स्मरण शिव की पत्नी के रूप में करते हैं। वे कहते हैं, एक बार त्रेता जुग माही, शंभु गए कुंभज ऋषि पाही, संग सती जग जननी भवानी। इस प्रकार शंकर और सती कथा सुनने के लिए गए। कहाँ गए? दंडकारण्य में, जो उस समय बड़ा अपवित्र और शापित वन माना जाता था। कथा सुनने किसके पास गए? कुंभज के पास। कुंभज का अर्थ है वह जिसका जन्म घड़े से हुआ हो। तो राम कथा है समुद्र के समान और कथा सुनने वा, सुनाने वाला है घड़े का बेटा, वह जो घड़े से उत्पन्न हो। बात वैसे तो बड़ी अटपटी लगती है कि कहीं समुद्र घड़े में समा सकता है। यूं भले ही अगस्त्य जी समुद्र को पी गए हों, पर समुद्र घड़े में नहीं समा सकता। तब इसका अर्थ क्या है? यही कि समुद्र चाहे जितना असीम हो, जल राशि चाहे जितनी असीम हो, जब हम उसका उपयोग करना चाहेंगे तो उस असीम को ससीम ही बनाना पड़ेगा, उसके बिना तृप्ति नहीं होगी। इसीलिए अनंत ईश्वर तृप्ति देने हेतु अवतार लेकर छोटा हो जाता है। आप एक विशाल वृक्ष लगाते हैं तो क्या विशाल वृक्ष से आपको तृप्ति मिल जाती है? नहीं। विशाल वृक्ष का एक नन्हा सा फल ही व्यक्ति को तृप्ति प्रदान किया करता है। इसका अभिप्राय यह है कि जब भी व्यक्ति कोई तृप्ति चाहता है, वह असीम को अपनी सीमा में ले आता है। आप एक सरोवर के पास जाते हैं और जल पीना चाहते हैं तो आप जल को पहले एक चुल्लू में लेते हैं अथवा एक पात्र में लेते हैं। अर्थ यह है कि आप असीम को अपनी सीमा में लाने की चेष्टा करते हैं। कुंभज के पास जाने में शिव का तात्पर्य भी यही था कि यदि कुंभज जैसे व्यक्ति के पास भी ज्ञान है, भगवान की कथा है, तो वहाँ सुनने के लिए जाने में संकोच नहीं होना चाहिए। अस्तु। जब भगवान शंकर और सती ने कुंभज अगस्त्य के आश्रम में प्रवेश किया तो ऋषि अपने आप को कृतकृत्य अनुभव करने लगे। उन्होंने दोनों का स्वागत किया। यही नहीं बल्कि गोस्वामी जी लिखते हैं, पूजे ऋषि अखिलेश्वर जाने। ऋषि ने सोचा कि अरे मेरे आश्रम में आज भगवान शिव पार्वती के साथ पधारे हैं, यह मेरा परम सौभाग्य है और मुझे इनकी पूजा करनी चाहिए। ऐसा सोच उन्होंने दोनों का पूजन किया, लेकिन पूजन का प्रभाव दोनों पर अलग अलग पड़ा। जब अगस्त्य शंकर जी की पूजा करने लगे तो भगवान शंकर संकोच से गड़ गए। सोचने लगे कि यह तो ऐसी उल्टी बात हो रही है जिसकी मैंने कल्पना नहीं की थी। श्रोता का कर्तव्य होता है कि वह व्यक्ति की पूजा करे, वह वक्ता की पूजा करे। इस नाते मेरा कर्तव्य था कि मैं अगस्त्य की पूजा करता, लेकिन अगस्त्य तो इतने महान संत हैं, इतने निरहंकारी हैं कि उन्होंने उल्टे मेरी पूजा कर दी। उनके समान उदार चरित्र वाला संत भला कौन होगा।
किंतु सती ने उस पूजन का दूसरा अर्थ लगा लिया। जितने बुद्धिमान लोग होते हैं वे बहुधा सती जी की ही का ही अर्थ लगाते हैं। जब अगस्त्य सती का पूजन करने लगे तो सती के मन में तुरंत यह बात उठी कि यदि ये मुझसे कम बुद्धिमान न होते तो मेरी पूजा कैसे करते, इसीलिए जब ये मुझसे कम बुद्धिमान हैं तो मुझे इनकी बात सुनने की कोई आवश्यकता नहीं। यहाँ संकेत क्या है? यही कि कथा ही महत्वपूर्ण नहीं होती, बल्कि उसका अर्थ महत्वपूर्ण होता है। महत्व घटना का नहीं बल्कि उसके अर्थ का होता है। अधिक महत्वपूर्ण यह है कि हम उस कथा या घटना का अर्थ क्या लेते हैं। रामचरितमानस में एक वाक्य आया है, अर्थु अमित अति आखर थोरे। शब्द थोड़े हैं और अर्थ अमित हैं। कई बार यह प्रश्न आता है कि अर्थ अमित कैसे हो सकता है? अगर एक शब्द होगा या एक वाक्य होगा तो शब्दकोश में उसका कुछ अर्थ होगा। इस प्रकार अर्थ की तो सीमा होगी, पर आप ध्यान से देखिए, शब्द के अर्थ की भले सीमा हो, पर अर्थ के पीछे जो निहित भाव है उसकी कोई सीमा नहीं। यहाँ घटना तो सामान्य सी थी, वह यह कि मुनि अगस्त्य ने दोनों का चंदन और माल्यार्पण के द्वारा स्वागत किया, पर उस स्वागत रूपी क्रिया का जो अर्थ था वह उन दोनों के अंतःकरण में अलग-अलग किस प्रकार से आया, रामचरितमानस में इस प्रक्रिया का बड़ा महत्व दिया गया है। वहाँ लिखा गया है कि जब वशिष्ठ जी कथा करते हैं तो श्री भगवान राम अपने भाइयों के साथ सुनते, और जब गुरुदेव कथा सुनाकर चले जाते तो भगवान राम भाइयों के साथ बैठकर उस कथा पर पुनः विचार करते। गोस्वामी जी संकेत देते हैं, आप कहई अनुजन समुझाई। इसका अर्थ क्या हुआ? गुरु वशिष्ठ के समझाने के बाद भी कथा में कुछ समझना शेष है, जो भगवान राम बाद में उसी कथा को कहते और भाइयों को समझाते हैं। यही वह संकेत है जो रामायण की कथा का रहस्य है और रामचरित के अनुपम होने का रहस्य भी यही है। तो रामचरित्र की न्यूनता का क्या, नूतनता का क्या अर्थ? का अर्थ यह है कि राम का जो चरित्र है वह एक घटना के रूप में तो आपके सामने आता है, पर यदि आप उसका सही सही अर्थ पकड़ना चाहेंगे तो देश काल के संदर्भ में उस घटना पर आपको विचार करना होगा। फिर आप जो भी अर्थ लेना चाहेंगे वह निश्चित रूप से बिना किसी प्रकार की खींचतान किए आपको उपलब्ध हो जाएगा। यही सूत्र रामचरितमानस में यह कहकर दिया गया है, अर्थु अमित अति आखर थोरे। इसीलिए गुरु वशिष्ठ के कहने के बाद भी कथा की व्याख्या की आवश्यकता पड़ती है। गुरु वशिष्ठ के कहने के बाद श्री राम कहते हैं, श्री भरत कहते हैं, लक्ष्मण कहते हैं, शत्रुघ्न कहते हैं। प्रत्येक उस कथा को अपनी दृष्टि से देखता है। घटनाएं तो घटती रहती हैं, महत्व इसका है कि हम उन घटनाओं को किस दृष्टि से देखते हैं। मैं कहा करता हूँ कि जब गुरु वशिष्ठ कथा सुनाते होंगे तो राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, दशरथ जी और रानियां तो सुनती ही थी, पर यह मंथरा कथा सुनती थी या नहीं?
आप निश्चित मानिए कि मंथरा भी अवश्य सुना करती थी। मानस में इसका प्रमाण है कि वह कथा में नियमित रूप से जाया करती थी और उसको इतनी कथाएं याद थी कि जब उसने कैकई को कथा सुनाना प्रारंभ किया तो वे चौंक पड़ी। उन्होंने कहा कि मैं तो जानती ही नहीं थी कि तुम इतनी विदुषी हो, मैंने तो तुम्हें सदा एक साधारण दासी के रूप में देखा। गोस्वामी जी कहते हैं कि मंथरा कैकई को पुराण में आई सतयुग की कद्रू और विनता की कथा सुनाने लगी। गुरु वशिष्ठ ने एक दिन सभी को कद्रू और विनता की कथा सुनाई थी। आप सब भी वह कथा जानते होंगे। कहा जाता है कि कद्रू और विनता दो सौतें थी। एक दिन दोनों में होड़ लग गई कि सूर्य के घोड़ों की पूंछ का रंग क्या है, सफ़ेद अथवा काला। विनता ने कहा सफ़ेद, और कद्रू ने एक शर्त रखी कि हारने वाले को जीतने वाले की जीवन भर सेवा करनी होगी। विनता ने सहज भाव से यह शर्त स्वीकार कर ली, क्योंकि उसे विश्वास था कि सत्य उसके पथ में ही ठहरेगा। जब दोनों सूर्य के निकट जाने लगी तो कद्रू ने अपने पुत्र सर्पों को आदेश दिया कि तुम लोग पूंछ से लिपट कर उसका रंग काले जैसा प्रतीत करा दो, जिससे मैं जीत जाऊं और विनता मेरी सेवा में लगी रहे। सर्पों ने अपनी माता की आज्ञा का पालन किया। जब कद्रू और विनता ने कुछ समीप जाकर सूर्य के घोड़ों को देखा तो उनकी पूंछ का रंग काला दिखाई पड़ा। बेचारी विनता हार गई और कद्रू की सेवा में रहने लगी। पर यह रहस्य अधिक दिनों तक छिपा न रहा। जब विनता से गरुड़ का जन्म हुआ तो उसने प्रतिशोध रूप सर्पों को दंड दिया। यह कथा सुनकर गुरु वशिष्ठ चले सुनाकर गुरु वशिष्ठ चले गए और उसके बाद भगवान राम चारों भाइयों के साथ बैठकर कथा के तात्पर्य पर विचारों का आदान प्रदान करने लगे। तीनों भाइयों ने राम से पूछा, आपकी दृष्टि से इस कथा का अर्थ क्या है? भगवान राम ने कहा, विनता की एक ही भूल हुई कि उसने केवल दृष्टि को प्रमाण मान लिया। कद्रू कुमति की प्रतीक है, जो उज्ज्वलता को कृष्णता के रूप में दिखाना चाहती है, श्वेत सत्य को कालिमा के रंग से रंगना चाहती है। और विनता का भोलापन यह है कि उसने शास्त्र को प्रमाण न बना, केवल नेत्र को प्रमाण माना और इस प्रकार भ्रांति के कारण वह छली गई। सर्प संशय का प्रतीक है। संशय सर्प ग्रसन उर्गादः। जब यह संशय मनुष्य के जीवन में आता है तब उसे भ्रांति हो जाती है, जैसे सूर्य के घोड़ों को देख विनता को हो गई। अतः व्यक्ति जब भ्रांति में पड़े तो दृष्टि मात्र को कभी भी प्रमाण न माने। यही इस कथा का वास्तविक अर्थ है। इस प्रकार भगवान राम ने उसका ज्ञानमय अर्थ लगाया। जब भगवान राम ने भरत की ओर देखा और उनसे पूछा कि भरत बताओ, तुम्हारी दृष्टि में आज की कथा का अर्थ क्या है, तो श्री भरत ने इसका दूसरा अर्थ लगाया। उन्होंने कहा, महाराज मुझे तो लगता है कि कद्रू के मन में तो कपट था ही, पर यह झगड़ा आगे न बढ़ता यदि उसके पुत्रों ने अपनी माँ की अनुचित आज्ञा का पालन न किया होता। देखिए, कद्रू के पाप का दंड उसके पुत्रों को भोगना पड़ा और पुत्रों की भूल यही थी कि कद्रू ने जब उन्हें घोड़े की पूंछ से लिपट कर उसके श्वेत रंग को कृष्ण बनाने का आदेश दिया तो उन्होंने बिना विचारे माँ की आज्ञा का पालन किया। अतः मेरी समझ में इस कथा का अर्थ यह है कि बड़ों की आज्ञा को भी विचार पूर्वक ही मानना चाहिए। वह आज्ञा धर्म के अनुकूल हो तभी उसे मानना चाहिए, अन्यथा नहीं। प्रभु मुस्कुरा उठे, समझ गए कि भरत अपनी ही दृष्टि से अपने चरित्र का दर्शन तैयार कर रहे हैं। भगवान राम ने फिर शत्रुघ्न से पूछा, शत्रुघ्न, तुम्हारी समझ से आज की कथा का क्या अर्थ है? उन्होंने कहा, महाराज, मैं तो यह मानता हूँ कि विनता ने यदि व्यर्थ का विवाद न किया होता, बहस न की होती, होड़ न लगाई होती तो उसे ऐसा कष्ट न उठाना पड़ता। व्यक्ति को तो मौन रहकर ही विचार में संलग्न रहना चाहिए, व्यर्थ बोलना नहीं चाहिए। यह शत्रुघ्न की अपनी दृष्टि थी और उन्होंने अपने जीवन में यही किया। जब भगवान राम ने लक्ष्मण जी से पूछा, लक्ष्मण, तुमने कथा का क्या अर्थ लिया? तो लक्ष्मण ने कहा, महाराज, यह ठीक है कि विनता और कद्रू का संघर्ष बुरा था और कद्रू के अपराध से अन्य सब सर्पों को दंड मिला, पर एक सर्प ऐसा भी है जिसे दंड देने की सामर्थ्य गुरु में नहीं थी और वह है शेष। लक्ष्मण जी का संकेत अपनी ओर था, उस शेष की ओर जो कभी गरुड़ के भय से डरा नहीं और उसका एकमात्र कारण यह था कि वह भगवान से एक क्षण के लिए भी अलग नहीं हुआ। लक्ष्मण जी का यह संकेत है कि प्रभो, आपके सानिध्य को छोड़कर एक क्षण के लिए भी अलग होना सबसे बड़ा अपराध है। शत्रुघ्न कहते हैं कि मौन रहकर सेवा करनी चाहिए, वाणी का व्यर्थ विनिमय ही दुख का कारण है। भरत का कहना है, धर्म का उचित निर्णय यह है कि गुरुजनों की आज्ञा का पालन भी विचार पूर्वक करना चाहिए। और भगवान राम कहते हैं कि कभी-कभी ज्ञान संशय के कारण श्वेत के बदले कृष्ण प्रतीत होने लगता है। ये चारों अर्थ अपने अपने स्थान पर सही हैं, पर एक और अर्थ मंथरा भी तो करती है। वह कैकेयी जी को समझाते हुए कहती है, देखो, कद्रू ने विनता को कष्ट दिया, जो सौत है वह सौत ही रहेगी, हमेशा कष्ट देगी, अतः सावधान। सौत को नष्ट करने के लिए तैयार रहना चाहिए, एक क्षण के लिए भी सौत से असावधान नहीं होना चाहिए। कद्रू विनतहि दीन दुखु तुम ही कौशलई देव, भरत बंदी गृह से यही लखनु राम के नैव। इस प्रकार एक ही घटना के कई अर्थ हो जाया करते हैं। हम जो अर्थ लेते हैं वही हमारे जीवन को प्रभावित करता है।
मंथरा के अर्थ को स्वीकार कर लेने का परिणाम यह हुआ कि कैकई का सारा जीवन दुख और ताप की सीमा में पहुंच गया। तो सती जी ने भी सही अर्थ नहीं लिया। उन्होंने ऐसा मान लिया कि पूजन मेरी योग्यता का प्रणाम है, परिणाम है, पूजन करने वाले की नम्रता का नहीं। परिणाम यह होता है कि अगस्त्य जब राम कथा सुनाने लगे तो शंकर जी ने तो बड़े प्रेम से सुना। राम कथा मुनिवर्ज बखानी, सुनी महेश परम सुखमानी, पर सती जी के सुनने का वर्णन नहीं किया गया। इसके पश्चात जब सती भगवान शंकर के साथ वापस लौटती है तो तुलसीदास जी ने अपनी साहित्यिक पद्धति में उनका नाम बदल दिया। तुलसीदास जी से पूछा गया, शंकर के साथ भवानी भी तो थी ना? गोस्वामी जी बोले, थी तो, पर अब भवानी नहीं है। मुनि सन विदा मांगी त्रिपुरारी, चले भवन संग दक्ष कुमारी। अब तो दक्ष कुमारी जा रही है, शिव की पत्नी नहीं है। उनमें पिता के जो अहंकार के संस्कार हैं वे प्रबल हो उठे हैं। उसके बाद एक और संकेत प्राप्त होता है। सती को आगे चलकर श्री राम को देख भ्रांति होती है। नाटक को यदि कोई नाटक समझ ले तो भ्रांति नहीं होती, पर नाटक को यदि नाटक न समझा जाए तो भ्रम होना स्वाभाविक है। जब आप नाटक देखने जाते हैं तो यह देखकर जा, यह जानकर जाते हैं कि लीला देखेंगे, तब उसका आनंद लेते हैं और भ्रम में नहीं पड़ते। यदि सती ने कथा सुन ली होती तो समझ जाती कि यह राम की लीला है, पर उन्होंने कथा तो सुनी नहीं और राम की लीला देख ली। राम को रोते देखा, शंकर को दूर से प्रणाम करते देखा, बस उन्हें भ्रम हो गया। फिर मन में तर्क वितर्क होने लगा। यह भांप कर भगवान शंकर ने सती जी से कहा, जो तुमरे मन अति संदेहु तो किन जाय परीक्षा लेहु। अगर तुम्हारे मन में इतना संशय है तो तुम जाकर परीक्षा क्यों नहीं ले आती? भगवान शंकर ऐसा कहकर मानो सती की ही प्रतीक्षा परीक्षा ले रहे थे। सती को परीक्षा देने के लिए लेने के लिए नहीं भेज रहे थे। ईश्वर जिज्ञासा का विषय है अथवा परीक्षा का? प्रश्न जिज्ञासा में भी है और परीक्षा में। गुरु शिष्य से प्रश्न करता है तो ईश्वर जिज्ञासा का विषय हो सकता है, परीक्षा का नहीं। पर यहाँ बात विचित्र हो गई। जिज्ञासा ईश्वर की परीक्षा लेने को तैयार हो गई। सती जब परीक्षा लेने जाने लगी तो शंकर जी घबरा गए। विचार करने लगे कि सती का अहंकार बढ़ गया है, वह ईश्वर की परीक्षा लेना चाहती है, और यह सोच उन्होंने अपना विरोध प्रकट कर दिया। सती जी ने जब उनसे भी साथ चलने को कहा तो वे बोले, मुझमें इतनी योग्यता नहीं है कि मैं ईश्वर की परीक्षा ले सकूं। मैं यहीं बैठा हुआ हूँ, तुम परीक्षा लेकर आ जाओ। फिर प्रसंग आता है, सती जी जब भगवान राम के पास पहुंची तो उन्होंने सीता का वेश बना लिया। उन्हें देखते ही भगवान राम ने जोरी पानी प्रभु कीन्ह प्रणाम, हाथ जोड़कर प्रणाम किया। प्रणाम क्यों किया? भगवान का तात्पर्य यह था कि यदि आप जिज्ञासा लेकर आई होती तो आप प्रणाम करती, पर आप तो परीक्षा लेने आई हैं, अतः विद्यार्थी को चाहिए कि वह गुरु को प्रणाम करे।
इसलिए अब तो मुझे ही आपको प्रणाम करना पड़ेगा। गीता में भी कहा गया है, तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया। और भगवान सती को प्रणाम करते हैं। तत्पश्चात सती वहां से घबरा कर लौटती हैं और शंकर से असत्य भाषण करती हैं। फलस्वरूप भगवान शंकर के द्वारा सती का परित्याग कर दिया जाता है और उसके बाद शिव समाधि में चले जाते हैं। इस कथा का तत्व क्या है? शिव को ऐसा लगता है कि मैंने विवाह करके भूल कर दी। वे सती के मिथ्या व्यवहार से क्षुब्ध हो अंतर्मुखी होकर आत्मसुख में संलग्न हो जाते हैं। उन्हें बाहर की ओर देखने की आवश्यकता नहीं है। उन्हें पत्नी की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि वे पूर्ण काम हैं, आत्म काम हैं। शिव के द्वारा सती के परित्याग का तात्पर्य यह है कि विश्वास ऐसी जिज्ञासा को स्वीकार नहीं करता जिसमें कपट है, अहंकार है, असत्य भाषण है। शिव के द्वारा परित्यक्त कर दिए जाने पर सती जी जाकर अपने आप को दक्ष यज्ञ में जला डालती हैं। बाद में रामायण में एक बड़ा तात्विक और गंभीर संकेत आता है। शंकर जी समाधि में चले गए, उन्हें स्वयं तो विवाह की आवश्यकता थी नहीं, नहीं रही नहीं, लेकिन प्रश्न उठता है कि लोक कल्याण के लिए, समाज के लिए उनकी अंतर्मुखता लाभदायक है। वहाँ यह संकेत दिया गया है कि शंकर की अंतर्मुखता का लाभ दैत्यगण उठाने लगे। तारकासुर दैत्य ने तो सारे संसार को ही जीत लिया और जब उससे ब्रह्मा ने पूछा कि तुम क्या वरदान चाहते हो, तो उसने कहा कि मैं किसी से न मरूं। जब ब्रह्मा जी ने बताया कि ऐसा वरदान तो नहीं दिया जा सकता, तो तारकासुर ने कहा कि अच्छा, तब यही वरदान दे दीजिए कि शंकर के शरीर से जन्म लेने वाले पुत्र के सिवाय और किसी से मेरी मृत्यु न हो। ये जितने भी असुर थे वे हमेशा अपने को देवताओं से बुद्धिमान मानते थे। तारकासुर अपने को सबसे बुद्धिमान समझता था। उसने सोचा, विवाह तो वह व्यक्ति करता है जिसका मन बहिर्मुखी होता है, जिसे विवाह के आकर्षण का अनुभव होता है। पर शिव तो समाधिस्थ हैं, वे तो विवाह करेंगे ही नहीं, और जब ब्याह ही नहीं करेंगे तो पुत्र कैसे होगा? अतः न तो शंकर का बेटा होगा, न ही मेरी मृत्यु होगी। बड़ी दूरदर्शी योजना तारकासुर ने बनाई और कुछ अंश तक वह अपनी इस योजना में सफल भी हुआ था। भगवान शंकर अंतर्मुखी बन समाधिस्थ हो बैठे थे और तारकासुर सारे संसार पर शासन कर रहा था। तब देवताओं को लगा कि किसी भी प्रकार शंकर जी को भीतर से बाहर लाना पड़ेगा। यही अंतर्मुखता और बहिर्मुखता के समन्वय का बिंदु है। शिव जी की समाधि उनके अपने लिए कल्याणकारी हो सकती है, पर समाज के लिए वह आदर्श स्थिति नहीं थी। मैं आपको आज केवल इतना सूत्र दे रहा हूँ कि यही एक ऐसा मूल केंद्र है जहाँ राम और काम का एक मत है। वैसे तो राम और काम को परस्पर विरोधी कहा जाता है। गोस्वामी जी स्वयं कहते हैं, जहाँ राम तहाँ काम नहीं, जहाँ काम नहीं राम, तुलसी कबहु न रही सकही, रवि रजनी इकठाम। कहा गया है कि जब भगवान राम ने शंकर जी को सती के वियोग में कठोर संयम करते और सततः अंतर्मुखीन होते देखा तो वे शंकर जी के सामने प्रकट हो गए। गोस्वामी जी के काव्य की विशेषता यह है कि वह काव्य भी है और दर्शन भी। तो राम के प्रकट होने का अर्थ क्या है? राम मानो शिव से पूछते हैं कि जब आप आंख मूंद कर समाधि में जाते हैं तो आप यह मान लेते हैं कि बाहर देखने योग्य कोई वस्तु नहीं है, जो कुछ है सब भीतर ही है। पर यह बताइए कि यदि मैं बाहर खड़ा हो जाऊं तब आप बाहर दृष्टि डालेंगे या नहीं? तब शंकर को बाहर देखना पड़ता है। और जब भगवान शंकर बाहर श्री राम को देखते हैं तब अति पुनीत गिरिजा कई करनी, बिस्तर सहित कृपा निधि भरनी। भगवान राम शंकर जी को पार्वती की कथा सुनाते हैं। गोस्वामी जी का शब्द चयन तो देखिए, वे लिखते हैं बिस्तर सहित कृपा निधि भरनी। सती कौन थी? वे जिन्होंने राम की कथा नहीं सुनी। पर भगवान राम इतने उदार हैं कि उन्हीं सती जी की कथा स्वयं शंकर जी को प्रेम से सुनाते हैं। यही कृपा निधि शब्द का तात्पर्य है। कथा सुनाने के बाद शंकर से श्री राम कहते हैं, अब बिनती मम सुनहु शिव, जो मो पर निज नेहु, जाहि विवाहु शैल जही, यह मोहि मांगे देहु। मैं आपके पास एक याचना लेकर आया हूँ, वह यह कि आप विवाह कर लीजिए। शंकर जी को यह बात प्रिय नहीं लगी, तथापि उन्होंने श्री राम से कहा कि आपकी आज्ञा सिर माथे पर है। कह शिव जदपि उचित अस नाही, नाथ वचन पुनि मेटि न जाही, सिर धरि आय सु करई तुम्हारा। पर भगवान राम को संतोष नहीं हुआ। वे बोले, नहीं नहीं, मेरी आज्ञा को सिर पर ना रखिए। आपके सिर पर से गंगा की जो धारा बह रही है, मुझे डर है कि कहीं उस धारा में मेरी आज्ञा भी न बह जाए। इसका अर्थ यह है कि भक्ति की तरंग में कहीं विवाह की इच्छा डूब न जाए, वह न बह न जाए। और सचमुच भगवान शंकर बात को भूल ही गए और फिर से समाधि में डूब गए। तब ब्रह्मा और देवताओं ने काम से अनुरोध किया कि तुम जाकर शंकर के मन में क्षोभ उत्पन्न करो। और हम देखते हैं कि काम शंकर को अंतर्मुखता से खींचकर बहिर्मुख बनाता है। राम जो काम न कर पाए वह काम ने किया। यह एक बड़ा विचित्र सा प्रसंग है। काम की प्रेरणा से जब शंकर भीतर से बाहर निकल कर आए तब उन्होंने पार्वती को स्वीकार किया और तब कहीं तारकासुर का संहार हुआ। तत्पश्चात संसार में सुख शांति की स्थापना हुई।
तो कथा का मूल तत्व क्या है? एक व्यक्ति केवल अंतर्मुख है, वह अध्यात्मवादी है, और दूसरा व्यक्ति केवल बहिर्मुख है, वह भौतिकवादी है। इनमें से प्रत्येक दूसरे के बिना अपूर्ण है। केवल एक के द्वारा समस्या का समाधान नहीं हो सकता। संसार की समस्या न तो केवल भीतर देखने से, न केवल बाहर देखने से ही सुलझेगी। शिव निरंतर समाधिस्थ होते हुए भी, पूर्ण काम होते हुए भी लोक कल्याण के लिए बाहर दृष्टि डालना स्वीकार करते हैं और नेत्र खोलकर संसार की समस्या का समाधान करते हैं, तारकासुर का संहार करते हैं। इस प्रकार भगवान शंकर के द्वारा जिस समन्वयात्मक दर्शन का प्रतिपादन किया गया, वही रामचरितमानस का मूल दर्शन है। इसी दृष्टि से तुलसीदास जी ने कविता के साथ संपत्ति और कीर्ति दोनों को जोड़कर समन्वय की त्रिवेणी का संकेत किया। जैसे गंगा के साथ यमुना और सरस्वती के मिलन में त्रिवेणी संगम की भावना है, वैसे ही तुलसीदास जी ने कविता के साथ कीर्ति और संपत्ति को मिलाकर एक त्रिवेणी की सृष्टि कर दी। इस तीनों के इन उन तीनों का मूल तात्पर्य यह है कि कुछ वस्तुएँ पुरानी होते हुए भी नित्य नूतन रहती हैं। सूर्य कितना पुराना है पर है नित्य नूतन। चंद्रमा कितना पुरातन है पर जब भी वह व्यक्ति की आँखों के सामने दिखाई देता है तो वह नित्य नूतन ही दिखता है। यही गंगा की भी विशेषता है। भौतिक दृष्टि से गंगा का उद्गम हिमालय से है, पर हमारी श्रद्धा कहती है कि उसका उद्गम हिमालय नहीं बल्कि भगवान शंकर का मस्तक है। उससे भी जब हम आगे बढ़ते हैं तो कहते हैं कि गंगा का उद्गम ब्रह्मा का कमंडलू है, और जब उससे भी आगे हम बढ़ जाते हैं तो कहते हैं गंगा का उद्गम है भगवान विष्णु के चरण। यह गंगा भगवान विष्णु के चरणों से निकलती है, ब्रह्मा के कमंडलू में आती है और भगवान शंकर के मस्तक पर उतरती है। इस प्रकार वह तीनों से जुड़ी हुई है। फिर भगवान शंकर के मस्तक से हिमालय के माध्यम से नीचे उतरकर वह संसार के लोगों को प्राप्त होती है। इसका सीधा सा तात्पर्य यह है कि जिस वस्तु का उद्गम केवल भौतिक पदार्थ होगा वह स्थायी नहीं हो सकता, पर जिसका मूल ईश्वर होगा वह ईश्वर के समान ही शाश्वत होगी। हाँ, आजकल बहुत से लोग ईश्वर को पुराना हो गया मानकर त्याग दे रहे हैं। ऐसे नवीनता प्रेमियों के लिए तो मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, पर मानस की मान्यता यह है कि राम कथा शाश्वत है। वह गंगा के समान चिरपुरातन और नित्य नूतन है। वह इतनी प्राचीन है कि उसके मूल उद्गम का पता नहीं चलता। भौतिक दृष्टि से वाल्मीकि, कंब, तुलसीदास आदि इसके रचयिता के रूप से सामने आते हैं, पर वस्तुतः उसका मूल रचयिता कौन है इसका पता नहीं चलता। गंगा के उद्गम की कथा आपने पढ़ी होगी। बलि यज्ञ कर रहा था, दान दे रहा था, तब भगवान बौने बनकर आए। बलि ने कहा, मैं दानी हूँ, जो चाहे मांग लो। जब जीव दानी बन गया तो भगवान बौने बन गए। उन्होंने बलि से पूछा, क्या दोगे? बलि बोला, कह दिया ना, जो चाहोगे वही वही मिलेगा। भगवान हंस पड़े, बोले, अच्छा तीन पग दे दो। कितना बड़ा व्यंग था वहां पर। दो पग वाला जीव क्या कभी तीन पग दे सकता है? बलि ने तथास्तु तो कह दिया, पर भगवान ने जब नापना प्रारंभ किया तो उसका अधूरापन सिद्ध हो गया। उसी समय ब्रह्मा ने भगवान नारायण का पग धोकर जल को कमंडलों में रख लिया और वही गंगा है। तो गंगा का उद्गम ईश्वर से है और वह अपने उद्गम के ही समान शाश्वत है। अतः तात्पर्य यह है कि न तो कीर्ति किसी व्यक्ति की होती है, न कविता और संपत्ति ही। इन सब का एकमात्र स्वामी तो ईश्वर है। व्यक्ति केवल अपने कमंडलों में, अपने मस्तक में अथवा भगीरथ के समान मृत्युलोक में उसे ले आकर लोक कल्याण की दृष्टि से उसका लाभ उठा सकता है। इस दृष्टि से यह जो राम कथा है वह पुरातन और शाश्वत होते हुए भी गंगा के समान नित्य नूतन है। मुझे विश्वास है जब कभी भी आप राम कथा को पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आपकी कोई ऐसी समस्या नहीं है, समाज का ऐसा कोई प्रश्न नहीं है जिसका सही समाधान आपको रामचरितमानस में प्राप्त न हो जाए। इसकी चर्चा हम कल से करेंगे। नारायण नारायण।